सोलन के सांसद वीरेंद्र कश्यप ने प्रेस वार्ता का आयोजन किया। प्रेस वार्ता के दौरान उन्होंने कहा कि उनके द्वारा एक समीक्षा बैठक ली गई, जिसमें 28 विभागों के उच्च अधिकारियों ने भाग लिया। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार द्वारा जो योजनाएँ चलाई जा रही हैं, वो लक्ष्य के कितने करीब हैं, इसको लेकर चर्चा की गई। साथ में उन अधिकारियों को दिशा निर्देश भी दिए गए जो अभी लक्ष्य से बेहद पीछे हैं, ताकि वो समय रहते अपने लक्ष्य को पा सकें। सांसद वीरेंद्र कश्यप ने प्रेस वार्ता के दौरान माना कि केंद्र सरकार द्वारा चलाई जा रही योजनाओं में धन बेहद कम है, जिसकी वजह से हिमाचल के किसानों को योजनाओं का लाभ नहीं मिल पा रहा है। उन्होंने कहा कि वह जल्द ही लोकसभा में योजनाओं में धन की कमी को ज्यादा कर, कमी को ज्यादा करने की मांग उठाएँगे ताकि हिमाचल के किसानों की आर्थिक सुदृढ़ हो सके।
केंद्र की लगभग सताईस योजनाएँ जो हैं उसका मॉनिटरिंग के लिए जो है वो आज एक जो दिशा के अंतर्गत बैठक होती है उसका आयोजन आज डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में जो है वो हुआ है और उसमें जिला के सभी अधिकारी डिप्टी कमिश्नर सहित जो है वो उपस्थित रहे और इन सभी सताईस की सताईस योजनाओं का जो है वो आकलन किया गया, जो केंद्र से पैसा आ रहा है उनका किस तरह से प्रयोग हो रहा है या जो अवधि उनको पूर्ण करने के लिए दी गई है वो हो रही या नहीं मिले। क्योंकि पहाड़ों में मैं लगातार इस बात को उठा रहा हूँ कि पहाड़ में पानी है परंतु उसके लिए उठाने के लिए हमारे पास पैसा नहीं है। पर खुशी है कि प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना का शुरुआत हुई है, उसमें पैसे की कमी है, उस पैसे की कमी के लिए हम जो है वो केंद्र की सरकार के समक्ष भी उठाएँगे। और मैं इस बार 11 दिसंबर से जो सेशन शुरू हो रहा है, जहाँ पर भी जरूरत होगी वहाँ पर हम इसको अपने संसद में भी इसको उठाने का प्रयास करेंगे, ताकि पहाड़ी क्षेत्रों में हमको पैसा अपने डेवलपमेंट के लिए, इरिगेशन के लिए हो, चाहे वो रोड के कनेक्टिविटी के लिए हो, चाहे वो ड्रिंकिंग वाटर सप्लाई के लिए हो, हमने इसको पहले भी उठाया है, आज भी हम इसको लगातार उठाने का प्रयास करेंगे।